नमस्कार दोस्तों। दोस्तों पिछले वीडियो में आ, कुछ लड़कों का ये कमेंट्स था कि typing kaise Hoga है, इसके ऊपर वीडियो बनाइए civil_court में। तो देखिए आपको बता दें कि स्टेनोग्राफर और court reader cum deposition writer दोनों पोस्ट में typing होना है। तो इसके ऊपर पूरा फुल डिटेल्स में चर्चा करते हैं typing आखिर होता कैसे है। तो उसके पहले बता दें दोस्तों, अगर आप हमारे वीडियो पे नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हुए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि आपका जो भी डाउट्स है यहाँ से हम क्लियर करेंगे। और, और भी जिन लोगों का जो डाउट्स होगा उनके ऊपर जो है नीचे कमेंट्स कीजिएगा, उसके ऊपर हम वीडियो बनाएंगे। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम लोग चलते हैं स्टेनोग्राफी में। देखिए ये आपका जो, अ, दिख रहा होगा ऊपर में स्क्रीन पे, ये स्टेनोग्राफी का है। तो स्टेनोग्राफी तो जानते हैं आप लोग कि स्टेनोग्राफी जो होता है typing से जस्ट अलग होता है, उसका एक अलग भाषा होता है। जो typing, अ, जो शॉर्ट हैंड होता है, अ, उसमें, अ, उसी को स्टेनोग्राफी बोलते हैं या शॉर्ट हैंड बोलते हैं। तो वो हिंदी और इंग्लिश दोनों में है, जो कि पच्चीस पच्चीस मार्क्स का है। उसके बाद टाइपिंग टेस्ट जो है इंग्लिश में पच्चीस पंद्रह नंबर का होना है, ये स्टेनोग्राफी वाला पोस्ट में। और टाइपिंग टेस्ट हिंदी में भी आपको पंद्रह नंबर का होना है। उसके बाद कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट जो है C P, C P T होता है एक, जो दस नंबर का होना है। इसमें देखिए, इसमें अलग क्या है, देखिए सी पी टी अलग होता है, शॉर्ट हैंड अलग होता है और typing तीनों अलग होता है। एक चीज़ याद रखिएगा, सी पी टी मतलब होता है आपको पावर पॉइंट पे जा कर के, जैसे देखिए एम एस एक्सेल पे, एम एस वर्ड पे, अ, उसके बाद इंटरनल सर्फिंग स्किल्स, इस पे जा कर के काम करना होता है। जैसे एम एस वर्ड है, एम एस वर्ड पे आपको दे दिया कि लेटर लिखने के लिए, या एम एस वर्ड पे आपको कुछ, अ, डिजाइन बनाने के लिए दे दिया, या power point M S Excel पे दे दिया, तो वो चीज़ दस नंबर का आप, आपसे पूछा जाएगा। दो तीन क्वेश्चन होगा, मुश्किल से दो ही रहेगा एम एस वर्ड पे और एम एस एक्सेल पे, और वो आपको दस नंबर का पूछा जाएगा, वो आपको करके देना है। दूसरा चीज़ आप बोले कि इसमें, आ, स्टेनोग्राफी, तो देखिए स्टेनोग्राफी इसमें अस्सी वर्ड पर मिनट इंग्लिश में होगा और हिंदी में जो होगा आपका साठ वर्ड पर मिनट स्टेनोग्राफी होगा। यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत नहीं होगा। उसके बाद में देखिए कि इसका जो होगा इस एक्यूरेसी जो होगा पंचानवे परसेंट होगा। मतलब आप समझ रहे होंगे स्टेनोग्राफी का जो एक्यूरेसी है वो पंचानवे परसेंट पे होगा। उसके बाद अब आइए typing पे चलते हैं। Typing kaise Hoga इसके ऊपर भी चर्चा करेंगे दोस्तों। देखिए typing इसमें जो है इंग्लिश और हिंदी दोनों में है। इस, इस पोस्ट में स्टेनोग्राफी वाला भी पोस्ट में है, स्टेनो वाला भी पोस्ट में है, और एक और पोस्ट है उसमें भी है। तो उस इसमें जो होगा आपका typing ये, आ, पंद्रह नंबर का होगा, पंद्रह नंबर का इंग्लिश में, पंद्रह नंबर का हिंदी में। तो इसमें आपको typing में, आ, हिंदी जो है तीस वर्ड पर मिनट से होगा और इंग्लिश का जो हो, इंग्लिश का जो टाइपिंग होना है वो चालीस वर्ड पर मिनट होना है। तो दोस्तों, जैसा कि टाइपिंग के बारे में आप लोग पूछ रहे थे कैसे होगा, स्क्रीन पे दिखेगा या कैसे, तो देखिए आपको डेस्कटॉप डेस्कटॉप पे ही टाइपिंग होता है। जैसे आप नॉर्मली जो कहीं भी आप जाते हैं टाइपिंग देने आ, कोई भी इंस्टीट्यूट में, वहाँ डेस्कटॉप मिलता है। उसके बाद टाइपिंग के लिए आप बोल रहे थे कि हाईलाइट होगा या नहीं, ऊपर में आपको टाइपिंग एकदम हाईलाइट होगा, जो जो वर्ड आपको लिखना है वो हाईलाइट, वो लाइन हाईलाइट होते जाएगा और स्क्रॉलिंग आपको खुद से नहीं करना है, वो खुद स्क्रॉलिंग होते जाता है। क्योंकि जो बिहार एसएससी में भी टाइपिंग इसी तरह से हुआ था और वही टीसीएस ही टाइपिंग इस बार भी लेगा, टीसीएस को ही टाइपिंग मिलना है। तो आपको स्क्रॉलिंग भी होगा, हाईलाइट्स भी होगा, उसके बाद में और उसमें क्या होगा, एक्यूरेसी जो आप गलती कीजिएगा उसका भी वहाँ पे जो है उसका अलग साइन रेड कलर से हो जाता है, तो आपको वो भी पता चलेगा। दोस्तों ये सारा चीज़ उसमें होगा। उसके बाद आपको टाइपिंग में और कहीं कोई दिक्कत नहीं हमको लग रहा है कि होगा। और अगर कुछ अगर इसमें भी अगर आपको प्रॉब्लम होगा तो नीचे ज़रूर लिखिएगा कि हाँ क्या आपको दिक्कत है, क्योंकि देखिए इसमें हाईलाइट्स भी होगा, मेनली हाईलाइट्स है तो हाईलाइट्स भी होगा। आप जब गलती करते हैं टाइपिंग में, जैसे कोई वर्ड आप गलती टाइप कर दिए, टी वाई पी है लिखना, यहाँ मान लेते हैं कि दूसरा कुछ हमने ओ लिख दिए, तो ये आपको जो वर्ड होता है ऊपर में वो रेड हो जाता है। तो ये भी आपको वहाँ पे पता चल जाएगा कि हाँ हम कौन गलत किए हैं, ठीक है। और एक्यूरेसी जो है आपको नब्बे परसेंट ले करके चलना है। एक्यूरेसी नब्बे परसेंट से कम होगा तो यानी कि आप टाइपिंग में फेल हो जाइएगा। तो दोस्तों ये आपका टाइपिंग का हुआ। उसके बाद देखिए इसमें भी टाइपिंग आपका होगा कितना, पंद्रह नंबर का, पंद्रह नंबर का स्टेनोग्रा स्टेनोग्राफी में और दूसरे स्टेनो स्टेनो वाला पोस्ट में। और दूसरा है कि देखिए इसमें जो टाइपिंग होगा आपको कोर्ट रीडर वाला जो है पोस्ट क्या है, court reader cum deposition writer, इसका नाम हमेशा भूल जाते हैं, इतना लंबा चौड़ा नाम है। तो देखिए ये जो है कंप्यूटर टाइपिंग होगा इंग्लिश में पचास नंबर का, कंप्यूटर टाइपिंग होगा हिंदी में पचास नंबर का। अब आप कह रहे होंगे कि कितना देर का टाइपिंग, तो दोस्तों टाइपिंग आपका मात्र दस मिनट का होता है, इससे ज़्यादा का टाइपिंग नहीं होता है। इस पोस्ट में जो है आपको टाइपिंग दस मिनट का होगा। और इसमें आ, आ, इसके बाद जो है आपको चालीस वर्ड पर मिनट से इंग्लिश टाइपिंग करना है और हिंदी जो टाइपिंग करना है तीस वर्ड पर मिनट के हिसाब से हिंदी टाइपिंग करना है। उसके बाद जो है आपको इसमें नब्बे परसेंट एक्यूरेसी रखना है, दस परसेंट अगर आप गलत करते हैं तो आपके लिए माफ़ी है।
यानी कि नब्बे परसेंट तक आपको एक्यूरेसी रखना है। और हम, और typing में हाइलाइट्स वगैरह जो भी होता है वो सब कुछ आपको मिलेगा। और अगर आपको कुछ पूछना है एक्स्ट्रा typing के बारे में तो नीचे कमेंट कीजिएगा, क्योंकि typing हम दिए हुए हैं, भले typing में हम फेल हुए हैं लेकिन typing हम दिए हुए हैं तो उस, उसका आइडिया है थोड़ा बहुत। चलिए दोस्तों ठीक है, धन्यवाद।